आप देख रहे हैं एमएनएस NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार दर्शकों, आप देख रहे हैं एमएनएस न्यूज नेटवर्क। मैं हूं आपके साथ शीबा शेख। तो आइए देखते हैं bollywood की कुछ खास खबरें। आइए एक नजर डालते हैं हेडलाइंस की ओर। कमल हसन ने उठाया साउथ की एक और मूवी से पर्दा। धर्मेंद्र की फर्स्ट वाइफ प्रकाश कौर ने जब खोल कर रख दिए दिल के जज्बात। सालार टू में हुई गोपी चंद की एंट्री। आइए देखते खबरें विस्तार से। कमल हसन ने उठाया साउथ की एक और मूवी से पर्दा। साउथ से लेकर bollywood की हिट फिल्में दे चुके सुपरस्टार कमल हसन ने अपनी फिल्म इंडियन टू के साथ तैयार है, जिसे लेकर हाल ही में खूब चर्चा सुनने को मिली थी। वहीं अब उन्होंने एक और साउथ मूवी से पर्दा उठा दिया है। हालांकि ये उनकी फिल्म नहीं है, लेकिन फैंस को फिल्म का पोस्ट काफ़ी पसंद आ रहा है और फैंस मूवी की पहली झलक देखने के लिए एक्साइटेड नजर आ रहे हैं। ये फिल्म तमिल एक्टर सिलम्बरासन की अपकमिंग फिल्म है। एस टी आर फोर्टी एट है जिसका पहला पोस्ट सामने आया है। फिल्म की बात करें तो ये एक पीरियड एक्शन एंटरटेनमेंट फिल्म होगी, जिसे देसी परिसमी ने डायरेक्ट किया है। पोस्ट में साहसी शूरवीर सिम्बू का लुक देखने को मिल रहा है। कहा जा रहा है कि फिल्म में Keerthy Suresh female lead role में दिखेगी। हालांकि अभी कंफर्म होना बाकी है, जबकि रिपोर्ट ने दावा किया गया कि अनिरुद्ध रविचंद्रन को म्यूजिक कंपोज के रूप में चुन लिया गया। हालांकि अब देखना ये होगा कि ये फिल्म कब रिलीज होती है और कौन-कौन इस फिल्म में नजर आएगा। आइए बढ़ते अगली खबर की ओर। धर्मेंद्र की फर्स्ट वाइफ प्रकाश कौर ने जब खोलकर रख दिए दिल के जज्बात। धर्मेंद्र की पहली पत्नी प्रकाश कौर ने अपने पति की दूसरी शादी पर बहुत कम बात की है। प्रकाश कौर के इंटरव्यू वैसे ही कम सुनने या पढ़ने को मिलते हैं। खासतौर पे धर्मेंद्र और हेमा मालिनी की शादी पर प्रकाश कौर ने कभी खुलकर बात नहीं की है, लेकिन एक इंटरव्यू ऐसा है जिसमें प्रकाश कौर ने इस रिश्ते पर अपना दिल खोलकर रख दिया। इस इंटरव्यू में प्रकाश कौर ने इंडस्ट्री के उन लोगों को भी आड़े हाथ लिया जो धर्मेंद्र को वुमनाइजर कहते हैं। हालांकि प्रकाश कौर ने इस इंटरव्यू में पूरी तरह धर्मेंद्र का बचाव किया है और हेमा मालिनी के फैसले पर ऐतराज जताया है। धर्मेंद्र का खुलकर साथ देने वाली प्रकाश कौर ने हेमा मालिनी के फैसले पर जरूर ऐतराज जताया। उन्होंने कहा कि धर्मेंद्र से शादी करना हेमा मालिनी के लिए आसान नहीं था। उन्हें अपने परिजनों और रिश्तेदारों की नाराजगी झेलनी पड़ी, लेकिन वो भी अपने दिल के हाथों मजबूर थी। इस बारे में उन्होंने ये भी कहा कि वो हेमा मालिनी की जगह होती तो एक महिला होने के नाते शादीशुदा आदमी से कभी शादी नहीं करती। वो उनके परिवार और बच्चों के बारे में ज़रूर सोचती। आइए बढ़ते अगली खबर की ओर।
सालार टू में हुई गोपीचंद की एंट्री। साउथ सुपरस्टार प्रभास की फिल्म सालार ने बॉक्स ऑफिस पर खूब धमाल मचाया है। अब दर्शक इस फिल्म के दूसरे भाग को लेकर उत्सुक है। इस बीच प्रभास की सालार टू के लिए एक और अभिनेता को चुन लिया गया है। दर्शकों को सालार टू के लिए ज़्यादा इंतजार नहीं करना पड़ेगा। प्रभास और प्रशांत नील जल्द ही इस फिल्म की रिलीज की घोषणा करेंगे। फिलहाल इस फिल्म का प्री प्रोडक्शन का काम चल रहा है। कहा जा रहा है कि ये फिल्म इस साल नवंबर में रिलीज होगी। ऐसे में ये भी कहा जा रहा है कि इस फिल्म में साउथ के किसी सुपरस्टार की एंट्री होगी। जी हाँ, प्रभास की आने वाली फिल्म सालार टू में उनके खास दोस्त गोपीचंद की ग्रैंड एंट्री होगी। मेकर्स ने गोपीचंद से इस फिल्म को एक खास रोल मांगा है। सालार टू में गोपीचंद की एंट्री के साथ ही फैंस को अब इस फिल्म का इंतजार है। गोपीचंद साउथ के मनोरंजक उद्योग में से एक लोकप्रिय अभिनेता है और वो प्रभास के एक खास दोस्त भी माने जाते हैं। अब आप हमारे चैनल को मोबाइल ऐप पर भी देख सकते हैं। मोबाइल ऐप पर देखने के लिए प्ले स्टोर से MNS NEWS TV app download करें। आप इसे Insta, Hike, Quik, Twitter, Facebook और कई सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर हमारा चैनल उपलब्ध है। आप इसे यूट्यूब पर भी देख सकते हैं, आप इसे लाइव भी देख सकते हैं W W W dot M N S news T V dot com पर। अब वक्त हो चला है दर्शकों ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देखते रहिएगा देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। बने रहिए MNS NEWS TV पर। नमस्कार।
ये है एमएनएस न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं एमएनएस न्यूज।